हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आई जाने मध्यप्रदेश अतिथि शिक्षकों के आवेदन में सुधार के लिए तिथि तय की गई है। जिन अतिथि शिक्षकों ने पहले आवेदन किया है वे अपने आवेदन में सुधार कर लें, क्योंकि आप लोगों ने आवेदन में काफ़ी गलतियां की है, उसके लिए तिथि तय की गई है। तो अंतिम तिथि से पहले आप अपने आवेदन में सुधार कर लें ताकि आपका सिलेक्शन हो सके। वहीं दूसरी बात, शिक्षक वर्ग एक का रिजल्ट आ चुका है, लेकिन उसमें बहुत सारा फर्जीवाड़ा हुआ है। अब किसने फर्जीवाड़ा किया है जानते हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि पीईबी ने फर्जीवाड़ा किया है। चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को Subscribe कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। अतिथि शिक्षकों ने आवेदन में कर दी है गलती, सुधारने के लिए पाँच सितंबर तक का समय दिया गया है। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में अतिथि शिक्षकों के लिए आवेदन करने वाले आवेदकों ने बड़ी संख्या में गलतियां की है। विभाग को बड़ी संख्या में ऐसे आवेदन मिले हैं जिसमें योग्यता से संबंधित जानकारी दर्ज करने में त्रुटि हुई है। आवेदकों ने अपनी शैक्षणिक योग्यता के अंक ठीक से दर्ज नहीं किए हैं। विभाग ने ऐसे आवेदकों के लिए पाँच सितंबर दो हज़ार उन्नीस तक इसे सुधारने का मौका दिया है। इसके तहत योग्यता संबंधी जानकारियों में संशोधन के लिए आवेदक स्वयं के लॉगिन से इसे अनलॉक कर सकते हैं। लोक शिक्षण आयुक्त जयश्री कियावत ने स्पष्ट किया है कि इस दौरान किसी भी प्रकार का नवीन पंजीयन नहीं किया जाएगा। नवीन पंजीयन का विकल्प बंद रहेगा। आप अपने लॉगिन से एजुकेशन पोर्टल पर जाएं और उन गलतियों को सुधार लें, अपनी जो शैक्षणिक योग्यता से संबंधित है, और अपना सिलेक्शन कंप्लीट करें। अब हम देखेंगे दूसरी बड़ी बात, पीईबी में फिर हुआ फर्जीवाड़ा। जो पहले सिलेक्ट थे उनकी बारह घंटे बाद बदल गई रैंक। अब नियुक्ति मुश्किल है उनकी और रिजल्ट भी आ गया है। जिनके नंबर एक सौ छह थे वे नब्बे से भी कम हो गए। शिक्षक पात्रता परीक्षा में लग रहे हैं गड़बड़ी के आरोप। भोपाल से खबर आ रही है। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड की हाई स्कूल शिक्षक पात्रता में रिजल्ट जारी होते ही फर्जीवाड़े के आरोप लगने लगे हैं। उधर पीईबी के अधिकारी परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद किसी से बात करने के लिए तैयार नहीं है। दरअसल पीईबी ने शिक्षक पात्रता परीक्षा को ऑनलाइन कराया था। ऑनलाइन परीक्षा में परीक्षा होने के तुरंत बाद कंप्यूटर स्क्रीन पर स्कोर कार्ड आ जाता है। उम्मीदवारों के मुताबिक परीक्षा देते समय उनके नंबर कंप्यूटर स्क्रीन पर ज़्यादा दिखाई दिए थे। परीक्षा परिणाम आने के बाद नंबर कम हो गए। सैकड़ों परीक्षार्थियों ने परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद फर्जीवाड़े के आरोप लगाए हैं। वहीं एक उम्मीदवार को तो पीईबी ने महज बारह घंटे बाद नियुक्ति प्रक्रिया से ही बाहर कर दिया। गौरतलब है कि गड़बड़ियों के चलते पीईबी अंग्रेजी विषय की परीक्षा को निरस्त कर चुका है, लेकिन आवेदकों का आरोप है लगभग पंद्रह विषयों में परीक्षा हुई थी, पंद्रह विषयों में ही इस प्रकार से गड़बड़ी हुई है। हालांकि अंग्रेजी विषय की परीक्षा पुनः होगी उनतीस सितंबर को, लेकिन जिनका रिजल्ट आ गया है उनका क्या होगा? इस तरह की गड़बड़ियां आ रही हैं सामने। एक उम्मीदवार ने परीक्षा परिणाम आने के बाद अपनी मार्कशीट निकाली तो उसकी रैंक अठारह सौ छियासठ थी।
इस रैंक के साथ संबंधित उम्मीदवार को मनचाही जगह पर नियुक्ति मिल सकती थी। बारह घंटे बाद उस उम्मीदवार की रैंक बदलकर सात हज़ार एक सौ पचपन हो गई। इस रैंक के साथ संबंधित उम्मीदवार को नियुक्ति मिलना मुश्किल क्या नामुमकिन हो गया। इस प्रकार से गड़बड़ी हो रही है। ऐसे कई उम्मीदवार परीक्षा परिणामों में गड़बड़ियों के चलते नियुक्ति प्रक्रिया से बाहर हो गए हैं। परीक्षा परिणाम जारी होने के बाद से पीबी अधिकारी किसी का फ़ोन तक नहीं उठा रहे हैं और न तो मिलने को तैयार हैं। पीबी के परीक्षा नियंत्रक ए के एस भदौरिया तीन दिन से फ़ोन नहीं उठा रहे हैं। तो इससे क्या समझे आवेदक, जब परीक्षा, जब पीबी के अधिकारी आवेदकों से बात नहीं कर रहे हैं, यदि वे ईमानदार होते और ईमानदारी से रिजल्ट निकालते तो आप किसी से भी बात करवा लो, अधिकारी तैयार रहते। लेकिन आवेदकों का कहना है कि पूरे के पूरे सोलह विषयों के रिजल्ट में गड़बड़ी हुई है। अब इसके लिए आवेदक आक्रोश जता रहे हैं और वर्ग दो के अभ्यर्थी भी सतर्क हो जाएं, क्योंकि उनके रिजल्ट में भी गड़बड़ी हो सकती है। तो इस प्रकार से दो बड़ी जानकारियाँ थी आपके काम की। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।